तारीख थी 23 जून 2018 दिन के लगभग एक बजे दिल्ली के मशहूर कैंट मेट्रो स्टेशन के नज़दीक सड़क पर खून से लथपथ एक महिला की लाश मिलती है। जहाँ पर यह लाश मिली थी, वो आर्मी कैंटोनमेंट एरिया के बेहद करीब था। ऐसे संवेदनशील इलाके में लाश मिलने से हड़कंप मच जाता है। तुरंत जाँच पड़ताल शुरू होती है। शुरुआती कुछ घंटों तक तो लाश की पहचान नहीं हो पाती है, मगर जब लाश की पहचान होती है तो पूरे पुलिस विभाग में अफरा तफरी मच जाती है, क्योंकि मरने वाली महिला कोई मामूली महिला नहीं थी। ये एक बेहद ही हाई प्रोफ़ाइल मामला था। पुलिस अब जल्द से जल्द कातिल और कत्ल की वजह की तलाश में लग जाती है और फिर पुलिस जाँच में जो खुलासा होता है, उसे जानकर हर किसी के पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है। जैसा कि वीडियो की शुरुआत में हमने बताया कि कैंट मेट्रो स्टेशन के नज़दीक सड़क से गुजर रहे कुछ लोगों की नज़र सड़क पर खून में डूबी मृत महिला पर पड़ती है। आनन फानन में पुलिस को फ़ोन किया जाता है। खबर मिलते ही पुलिस भी वहाँ पहुँच जाती है और मामले की जाँच पड़ताल शुरू कर देती है। पहली नज़र में देखने पर ऐसा लग रहा था कि महिला को किसी गाड़ी ने धक्का मार दिया है। पुलिस इसे हिट एंड रन का मामला मानते हुए अपनी जाँच को आगे बढ़ाती है। पुलिस मामले की संवेदनशीलता को समझते हुए घटनास्थल पर तुरंत फॉरेंसिक टीम को भी बुलाती है। शुरुआती जाँच के बाद ही फॉरेंसिक टीम दावा करती है कि हमारी इन्वेस्टिगेशन के अनुसार यह हिट एंड रन का मामला नहीं है, बल्कि महिला की पहले हत्या की गई है, फिर हत्या को एक्सीडेंट का रूप देने के लिए शरीर पर गाड़ी चढ़ाया गया है। दरअसल फॉरेंसिक टीम जब मृत महिला के शरीर की जाँच करती है तो उन्हें महिला की गर्दन पर गहरे घाव के निशान मिलते हैं। उस निशान को देखकर फॉरेंसिक एक्सपर्ट समझ जाते हैं कि किसी तेज हथियार से पहले महिला का गला रेता गया है और फिर उसे यहाँ लाकर फेंकने के बाद उसके शरीर के ऊपर गाड़ी चढ़ाई गई है। पुलिस को शक होता है कि शायद ये हत्या रॉबरी या सेक्सुअल असॉल्ट की वजह से हो सकती है, इसलिए पुलिस इस एंगल से भी जाँच करती है, मगर पाया जाता है कि महिला ने जो कुछ भी गहने पहने हुए थे, सब कुछ सही सलामत है। किसी तरह के सेक्सुअल असॉल्ट के भी सबूत नहीं मिलते हैं। हालाँकि महिला के पास एक भी डॉक्यूमेंट नहीं था जिससे उसकी पहचान की जा सके। पास में मोबाइल भी नहीं था। अब पुलिस मामला दर्ज करते हुए सबसे पहले तो शव की पहचान करने की कोशिश में लग जाती है। महिला की लाश लगभग एक बजे दिन में मिली थी। उसके बाद कई घंटे बीत जाते हैं, मगर मृत महिला की पहचान नहीं हो पाती है। दिल्ली के दूसरे पुलिस थाने में भी मृत महिला की तस्वीर भेज दी जाती है, ताकि जल्द से जल्द इसकी पहचान की जा सके, मगर पुलिस के हाथ खाली ही रहते हैं। अभी पुलिस हाथ पैर मार ही रही थी कि शाम के लगभग चार बजे नारायणा पुलिस स्टेशन में एक व्यक्ति आता है और पुलिस वालों को कहता है कि दिन में उसकी पत्नी बाहर निकली थी, मगर अब तक नहीं आई है। उसका मोबाइल भी स्विच ऑफ़ आ रहा है। इस व्यक्ति की पूरी बात सुनकर पुलिस वाले उसी मृत महिला की तस्वीर उस व्यक्ति को दिखाते हैं, जो तस्वीर बस थोड़ी देर पहले इस थाने में आई थी। उस तस्वीर को देखते ही पत्नी की गुमशुदगी की शिकायत लेकर आया हुआ व्यक्ति बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और कहता है कि यही तो मेरी पत्नी है।
शिकायत लेकर आया हुआ व्यक्ति कोई मामूली इंसान नहीं था, बल्कि इंडियन आर्मी के मेजर अमित द्विवेदी थे। और जिस मृत महिला की पहचान फ़ोटो के ज़रिए उन्होंने की थी, बल्कि उनकी पत्नी थी, जिनका नाम शैलजा द्विवेदी था। शैलजा द्विवेदी मूल रूप से पंजाब के अमृतसर की रहने वाली थी। इनकी शादी कुछ वर्ष पहले ही अमित द्विवेदी से हुई थी। इनका एक छह साल का बच्चा भी था। पहले शैलजा द्विवेदी अपने पति के साथ कहीं और रहती थी, मगर वहाँ से अमित द्विवेदी का ट्रांसफ़र हाल ही में दिल्ली हुआ था, इसलिए ये अब दिल्ली में ही आर्मी क्वार्टर में रह रही थीं। शैलजा दिखने में काफ़ी खूबसूरत थीं। उन्होंने कई मशहूर ब्यूटी कंपटीशन में भी भाग लिया था और कई ब्यूटी कंपटीशन इन्होंने जीते भी थे। शैलजा ने मॉडलिंग की दुनिया में भी हाथ आजमाया था। लाश की पहचान मेजर की वाइफ शैलजा द्विवेदी के रूप में होने की वजह से यह बेहद ही हाई प्रोफ़ाइल मामला हो जाता है। दिल्ली पुलिस के कई आला अधिकारी इस मामले की जाँच पड़ताल में लग जाते हैं और जल्द से जल्द हत्या की वजह और हत्यारे की तलाश में लग जाते हैं। पूछताछ का सिलसिला सबसे पहले शैलजा द्विवेदी के पति मेजर अमित द्विवेदी से ही होती है। अमित द्विवेदी बताते हैं कि कुछ हफ़्ते पहले उनकी वाइफ शैलजा द्विवेदी का एक छोटा सा एक्सीडेंट हुआ था, जिसमें उनके पैर में चोट लगी थी। पैर में लगातार दर्द रहने की वजह से वो अपना इलाज करवाने दिल्ली के आर्मी अस्पताल में जाती थी, जहाँ से उन्हें कुछ हफ़्ते फिजियोथेरेपी करवाने की सलाह दी गई थी। अमित द्विवेदी आगे बताते हैं कि शैलजा पिछले कुछ दिनों से लगातार यहाँ इलाज के लिए आ रही थीं। रोज की तरह आज भी घर से उनके ड्राइवर ने ही आर्मी द्वारा दी गई गाड़ी से शैलजा को फिजियोथेरेपी करवाने के लिए आर्मी हॉस्पिटल के बाहर ड्रॉप किया था। फिर कुछ समय बाद जब ड्राइवर रोज की तरह उन्हें हॉस्पिटल से लेने आया तो अस्पताल की ओर से जानकारी दी गई कि आज तो शैलजा द्विवेदी इलाज के लिए आई ही नहीं है। इस बात की जानकारी ड्राइवर अमित द्विवेदी को देता है। इसके बाद अमित द्विवेदी शैलजा के नंबर पर फ़ोन करते हैं, मगर वो स्विच ऑफ़ आता है। फिर अमित द्विवेदी अपने स्तर से शैलजा के दोस्तों, रिश्तेदारों तक को फ़ोन करते हैं, मगर कहीं से भी शैलजा का अता पता नहीं चलता है। इसी के बाद अमित द्विवेदी भागते हुए नारायणा पुलिस स्टेशन आते हैं, जहाँ वो फ़ोटो के ज़रिए अपनी पत्नी की पहचान करते हैं। बाद में उन्हें अस्पताल ले जाया जाता है, जहाँ शैलजा की लाश रखी हुई थी। लाश देखकर अमित द्विवेदी पहचान की पुष्टि करते हैं। अब पुलिस एक गुत्थी सुलझा चुकी थी कि यह शव किसका है। अब पुलिस के सामने दो और बड़े सवाल के जवाब ढूँढने बाकी थे। इस महिला की हत्या किसने और क्यों की है? पुलिस वाले मेजर अमित द्विवेदी से पूछते हैं कि क्या आपको किसी पर शक है? तो इस पर अमित द्विवेदी जिस शख्स का नाम लेते हैं, उसे सुनकर हर कोई चौंक जाता है। अमित द्विवेदी किसी और का नहीं, बल्कि इंडियन आर्मी के ही एक और मेजर का नाम लेते हुए कहते हैं कि उसी ने शैलजा की हत्या की होगी, क्योंकि वो काफ़ी समय से शैलजा को परेशान कर रहा था। मेजर अमित द्विवेदी ने जिस पर अपनी पत्नी की हत्या का शक जताया था, उनका नाम था मेजर निखिल रॉय हांडा। अब सबसे पहले पुलिस मेजर निखिल रॉय हांडा के बारे में जानकारी निकलवाती है तो पता चलता है कि मेजर निखिल रॉय हांडा की पोस्टिंग तो मेरठ बेस कैंप में है। जाँच आगे बढ़ाते हुए पुलिस सबसे पहले उस अस्पताल के बाहर की सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू करती है, जहाँ शैलजा द्विवेदी इलाज के लिए जाया करती थी। कुछ ही देर की मेहनत के बाद पुलिस देखती है कि अस्पताल के बाहर जैसे ही शैलजा द्विवेदी अपनी गाड़ी से उतरती हैं, दूसरी तरफ़ से एक सिल्वर कलर की होंडा सिटी कार आती है।
उस कार से एक व्यक्ति बाहर निकलता है और थोड़ी देर शैलजा से बात करता है और फिर दोनों उस कार में सवार होकर निकल जाते हैं। कार के बाहर निकले उस व्यक्ति की पहचान मेजर अमित द्विवेदी, मेजर निखिल हांडा के तौर पर करते हैं। मेजर निखिल हांडा की लोकेशन हिस्ट्री और कॉल हिस्ट्री से भी पता चलता है कि जिस समय सड़क पर शैलजा द्विवेदी की लाश मिली थी, उससे कुछ देर पहले तक शैलजा और मेजर निखिल हांडा का लोकेशन एक ही जगह का था। इसके अलावा इसी दिन, यानी 23 जून 2018 को सुबह 10 बजे से 12 बजे के बीच इन दोनों की कई बार फ़ोन पर बात भी हुई थी। इन सब खुलासे के बाद पुलिस की टीम मेजर निखिल हांडा की तलाश में लग जाती है, मगर कहीं भी उसका पता नहीं चलता है। इसके बाद अगले दिन, यानी 24 जून 2018 की सुबह दिल्ली पुलिस के कुछ काबिल ऑफिसर्स के नेतृत्व में छह टीम बनाई जाती हैं और उन्हें जल्द से जल्द मेजर निखिल हांडा को पकड़ने का काम दिया जाता है। पुलिस की टीम अलग अलग जगह पर छापेमारी करती रहती है, मगर कहीं भी मेजर हांडा का अता पता नहीं चलता है। चूँकि मेजर हांडा की पोस्टिंग मेरठ में थी, इसलिए दिल्ली पुलिस दिल्ली से मेरठ तक जाने वाली सड़कों पर लगे सीसीटीवी को भी खंगालना शुरू कर देती है। जाँच में इसी रूट के एक टोल नाके पर लगे सीसीटीवी में वही कार दिखाई देती है, जो कार दिल्ली के आर्मी अस्पताल के बाहर दिखी थी। अब पुलिस की टीम मेरठ के लिए निकल जाती है। इधर पुलिस की जाँच पड़ताल में खुलासा होता है कि मेजर हांडा के पास एक और मोबाइल है, जिसका नंबर बस चंद लोगों के पास है। अब पुलिस वाले इसी दूसरे नंबर को ट्रेस करते हुए मेरठ के आर्मी बेस कैंप में पहुँच जाते हैं। यहाँ पुलिस वालों को जानकारी मिलती है कि बस अभी कुछ देर पहले ही मेजर निखिल हांडा निकले हैं। पुलिस वाले अब उसी रास्ते पर निकल जाते हैं जिधर मेजर निखिल हांडा निकले थे। कुछ ही दूरी पर मेजर निखिल हांडा की कार दिखाई देती है। पुलिस वाले पीछा करते हुए उस कार को रोकते हैं और फाइनली मेजर निखिल हांडा को गिरफ़्तार कर लिया जाता है। गिरफ्तारी के बाद ज़रूरी कागज़ी कार्यवाही पूरी कर लेने के बाद दिल्ली पुलिस निखिल हांडा को लेकर दिल्ली आ जाती है और यहाँ पूछताछ का सिलसिला शुरू होता है। इस पूछताछ में जो कुछ भी खुलासा होता है, उसके बारे में जानकर हर कोई हिल जाता है। पहले तो निखिल हांडा शैलजा की हत्या या फिर उसे पहचानने से इनकार करता है, मगर जब पुलिस उसे सबूत दिखाती है तो मेजर हांडा धीरे धीरे राज उगलना शुरू करता है। मेजर निखिल हांडा के बयान के मुताबिक शैलजा द्विवेदी से उसकी पहली मुलाकात 2015 में तब हुई थी, जब मेजर निखिल हांडा की पोस्टिंग नागालैंड के दीमापुर में थी और शैलजा के पति मेजर अमित द्विवेदी की भी पोस्टिंग यहीं थी। यहाँ मेजर निखिल हांडा अकेले रहते थे, जबकि मेजर अमित द्विवेदी अपनी पत्नी शैलजा द्विवेदी और अपने बच्चे के साथ रहते थे। साथ में ड्यूटी करने की वजह से दोनों मेजर की आपस में दोस्ती थी। दोस्ती की वजह से एक दिन मेजर निखिल हांडा मेजर अमित द्विवेदी के घर जाते हैं। यहीं उनकी मुलाकात पहली बार शैलजा द्विवेदी से होती है। यहीं पर दोनों में कुछ बातें होती हैं और फिर धीरे धीरे दोस्ती का सिलसिला शुरू हो जाता है और इन दोनों में फिर बातचीत भी होने लगती है। बीतते समय के साथ इन दोनों की दोस्ती भी काफ़ी गहरी हो जाती है और बातचीत भी पहले से कहीं ज़्यादा होने लगती है। पहले निखिल हांडा और शैलजा द्विवेदी की कभी कभी मुलाकात होती थी और ज़्यादातर ये दोनों फ़ोन पर ही बात करते थे, मगर एक समय बाद इन दोनों में वीडियो कॉलिंग का सिलसिला भी शुरू हो जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शैलजा और निखिल हांडा तब वीडियो कॉलिंग किया करते थे जब मेजर अमित द्विवेदी के ड्यूटी का समय होता था।
शैलजा उन्हें इस बात की भनक भी नहीं लगने देती थी कि उनकी पत्नी मेजर निखिल हांडा से बात करती हैं। ऐसा 2015 से 2018 के शुरुआती महीने तक चलता रहता है, मगर एक दिन जब शैलजा निखिल हांडा से वीडियो कॉलिंग कर रही थी, तभी मेजर अमित द्विवेदी रंगे हाथ अपनी पत्नी को पकड़ लेते हैं। ये सब देखने के बाद अमित द्विवेदी शैलजा को काफ़ी डांटते हैं और इस बात को लेकर इन दोनों में झगड़ा भी होता है। अमित शैलजा को हिदायत देते हैं कि तुम आज के बाद से कभी भी निखिल हांडा से बातें नहीं करोगी। निखिल हांडा से भी मुलाकात करके अमित द्विवेदी कहते हैं कि आज के बाद तुम शैलजा से कोई संपर्क नहीं रखोगे, वरना बहुत बुरा होगा। मेजर निखिल हांडा के बयान के मुताबिक इस घटना के बाद कुछ महीनों तक तो उन दोनों की फ़ोन पर बातचीत बंद रहती है, मगर कुछ ही महीनों बाद एक बार फिर से इन दोनों में बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाता है। इस घटना के कुछ ही समय बाद, यानी 2018 के अप्रैल महीने में अमित द्विवेदी का ट्रांसफ़र दिल्ली हो जाता है। उस कारण अमित द्विवेदी अपने परिवार के साथ दिल्ली आ जाते हैं और आर्मी क्वार्टर में ही रहने लगते हैं, जबकि निखिल हांडा का इनसे पहले मेरठ बेस कैंप में ट्रांसफ़र हो जाता है। मेजर निखिल हांडा के बयान के अनुसार वीडियो कॉलिंग के दौरान जब से अमित द्विवेदी ने शैलजा को पकड़ा था, उसके बाद से शैलजा निखिल से कुछ महीनों तक तो बिल्कुल बात ही नहीं करती है, लेकिन निखिल के ज़ोर देने पर इन दोनों में एक बार फिर से बातचीत शुरू होती है, मगर शैलजा अब पहले की तरह रिस्पॉन्स नहीं दे रही थी। शायद शैलजा को अपनी गलती का एहसास हो रहा था। मई महीने में तो स्थिति ऐसी हो जाती है कि शैलजा अब निखिल के फ़ोन कॉल्स को इग्नोर करने लगती है। इन सब के बावजूद निखिल फ़ोन करना बंद नहीं करता है और अब वो शैलजा पर अपने पति अमित को छोड़ने का दबाव बनाने लगता है। साथ ही कहता है कि मैं तुमसे ही शादी करूँगा। कमाल की बात तो ये थी कि निखिल हांडा ऑलरेडी शादीशुदा थे और उनका एक बेटा भी था। इसके बावजूद निखिल हांडा अब Shailja Dwivedi पर शादी करने का दबाव बना रहे थे। जून महीने में ऐसा होता है कि शैलजा अब अमित द्विवेदी का फ़ोन उठाना लगभग बंद ही कर देती हैं। इसी बीच शैलजा का एक छोटा सा एक्सीडेंट होता है और वो आर्मी अस्पताल में अपना इलाज शुरू करवाती हैं। इस बात की जानकारी निखिल हांडा को भी लगती है। चूँकि अब शैलजा ने निखिल का फ़ोन उठाना लगभग बंद ही कर दिया था, इसलिए निखिल 2 जून को मेरठ से दिल्ली आता है और खुद को माइग्रेन का मरीज़ बताते हुए उसी अस्पताल में अपना इलाज शुरू करवाता है, जहाँ शैलजा रोज फिजियोथेरेपी सेशन के लिए आया करती थी। निखिल ने ऐसा इसलिए किया था ताकि इलाज के बहाने शैलजा से मुलाकात हो जाए। हालाँकि उसकी ये चाल ज़्यादा कामयाब नहीं होती है और शैलजा से उसकी मुलाकात नहीं हो पाती है। इसके बाद निखिल नई चाल चलता है और अब वो अपने स्वस्थ बेटे को मरीज़ बनाकर अस्पताल में ज़बरदस्ती भर्ती करवा देता है। ऐसा उसने बस इसलिए किया था ताकि अब वो बेटे के इलाज के बहाने अस्पताल में रुक सके और शैलजा से मुलाकात कर सके। बेटे के इलाज के बहाने उसे आर्मी यूनिट से छुट्टी भी आसानी से मिल जाती है और वो अब अस्पताल में रहते हुए शैलजा से मिलने का बहाना ढूंढता रहता है। उसकी ये चाल कामयाब भी हो जाती है और एक दो बार शैलजा से उसकी मुलाकात भी हो जाती है। इस मुलाकात के बाद शैलजा, जिसने निखिल का फ़ोन उठाना बिल्कुल बंद कर दिया था, फिर से फ़ोन उठाना शुरू कर देती है और इन दोनों के बीच थोड़ी बहुत बातचीत शुरू हो जाती है। निखिल हांडा के बयान के मुताबिक, जब शैलजा फ़ोन पर बात करने के दौरान अपने पति अमित द्विवेदी को छोड़कर निखिल से शादी करने के लिए तैयार नहीं होती है तो एक दिन निखिल शैलजा से फ़ोन पर बात करते हुए कहता है कि कम से कम तुम मुझसे एक बार मिल लो, उसके बाद मैं तुम्हें कभी फ़ोन नहीं करूँगा।
इसी के बाद 23 जून 2018 को जब शैलजा आर्मी अस्पताल में रोज की तरह फिजियोथेरेपी सेशन के लिए आती हैं तो इस बार वो अस्पताल के अंदर जाने की बजाय बाहर ही रुक जाती हैं। यहाँ प्लान के मुताबिक निखिल हांडा अपनी होंडा सिटी कार लेकर आता है और फिर उसी कार में शैलजा बैठ जाती हैं और वो दोनों वहाँ से निकल जाते हैं। कुछ किलोमीटर आगे जाकर निखिल अपनी कार रोक देता है और एक बार फिर से कार में ही इन दोनों की बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाता है। यहाँ निखिल हांडा शैलजा पर शादी का दबाव बनाने लगता है। मेजर निखिल हांडा शैलजा को लेकर इतना पागल था कि वो कार के अंदर से ही अपनी पत्नी को फ़ोन करता है और उससे कहता है कि मैं तुम्हें तलाक देने जा रहा हूँ, क्योंकि मैं दूसरी शादी करने जा रहा हूँ। इसके बाद अब निखिल हांडा शैलजा से कहता है कि तुम भी अपने पति से बस जितनी जल्दी हो तलाक ले लो और मुझसे शादी कर लो। लेकिन शैलजा अपने पति अमित द्विवेदी से तलाक लेने से मना कर देती है। इस बात को लेकर कार के अंदर ही शैलजा और निखिल हांडा के बीच झगड़ा होने लगता है। इसी झगड़े के दौरान शैलजा निखिल से कहती है कि मैं और तुम बस एक दोस्त हैं। मैं तुम्हें इससे ज़्यादा कुछ नहीं समझती। मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती। अगर तुमने मेरा पीछा नहीं छोड़ा और मुझे फ़ोन करना बंद नहीं किया तो मैं आर्मी में तुम्हारे खिलाफ शिकायत दर्ज करवाकर तुम्हारा कोर्ट मार्शल करवा दूँगी। इतना सुनते ही निखिल को गुस्सा आ जाता है और वो जवाब में शैलजा से कहता है कि अगर तुम मेरी नहीं हो सकती तो फिर तुम किसी की भी नहीं रहोगी। बस इसी के बाद वो एक झटके में शैलजा की गर्दन पकड़ लेता है और अगले ही पल अपने साथ चिपकाकर लाए गए चाकू से शैलजा के गर्दन पर वार करना शुरू कर देता है। शैलजा द्विवेदी चाह कर भी निखिल की पकड़ से नहीं निकल पाती हैं और चाकुओं की वार की वजह से कार के अंदर ही दम तोड़ देती हैं। शैलजा को मारने के बाद निखिल समझ नहीं पाता है कि इस लाश को कहाँ ठिकाने लगाया जाए। उसे डर सताने लगता है कि अगर लाश को इस तरह कार में रखकर ज़्यादा दूर गया तो पकड़ा जाऊँगा। इसलिए वो वहीं पर लाश को पहले गाड़ी से नीचे गिरा देता है और फिर कई बार अपनी कार को शैलजा के शरीर पर और खासकर उसके चेहरे पर चढ़ाता है ताकि यह हत्या की बजाय एक्सीडेंट का मामला लगे और उसकी पहचान को भी मिटाया जा सके। शैलजा की लाश को ठिकाने लगाने के बाद निखिल हांडा शैलजा का मोबाइल ले लेता है और कुछ दूरी पर जाकर एक कचड़े के डब्बे में उसे डाल देता है। इसके बाद वो दिल्ली के उसी घर में जाता है, जहाँ वो पिछले कई दिनों से ठहरा हुआ था। यहाँ आकर वो सबसे पहले नहाने चला जाता है। इसके बाद निखिल तैयार होकर फिर से उसी आर्मी अस्पताल के बाहर जाता है, ताकि वहाँ के हालात का जायजा ले सके। सब कुछ शांत देखकर वो अब सबूत मिटाने की नीयत से कार को ठिकाने लगाने का प्लान बनाने लगता है। चूँकि कार के टायर में और अंदर अभी काफ़ी खून लगा हुआ था, इसलिए निखिल जल्द से जल्द कार को धुलवाने के जुगाड़ में लग जाता है, मगर उसे डर सताने लगता है कि अगर दिल्ली में धुलवाने गया तो शायद वो पकड़ा जाएगा, इसलिए वो मेरठ चला जाता है। निखिल हांडा को लग रहा था कि कार को ठिकाने लगाकर वो आराम से बेस कैंप में ही छिपकर रह सकता है, मगर पुलिस की तेज़ी के आगे निखिल हांडा की हर चाल फेल हो जाती है और आखिरकार वो पकड़ा जाता है। निखिल हांडा को गिरफ़्तार करने के बाद चौदह दिनों की पुलिस रिमांड में भेज दिया जाता है।
पूछताछ के साथ साथ पुलिस हत्या के सबूत जुटाने भी शुरू कर देती है। इसी सिलसिले में सबसे पहले मेजर हांडा के कार से दो चाकू भी बरामद कर लिए जाते हैं, जिसका इस्तेमाल शैलजा का गला रेतने में किया गया था। इसके अलावा पुलिस शैलजा और निखिल हांडा के कॉल रिकॉर्ड्स भी निकलवाती है, जिससे पता चलता है कि पिछले सिर्फ़ छह महीनों में निखिल हांडा ने शैलजा द्विवेदी को तीन हज़ार तीन सौ बावन बार कॉल किया था। इस दौरान इन दोनों की कई बार काफ़ी लंबी बातचीत भी हुई थी। इतना ही नहीं, जिस दिन निखिल हांडा ने शैलजा की हत्या की थी, उस दिन वो शैलजा को सुबह दस बजे से ही लगातार कॉल कर रहा था और उसने आखिरी कॉल बारह बजे किया था। जाँच पड़ताल के दौरान पुलिस कई दिनों की अथक प्रयास के बाद शैलजा का वो फ़ोन भी एक कचड़े के ढेर से बरामद कर लेती है, जिसे निखिल ने शैलजा की हत्या करने के बाद चुरा कर फेंक दिया था। निखिल इस हत्या को आवेश में आकर अचानक से की गई हत्या के तौर पर बताता है, मगर पुलिस जब निखिल हांडा के फ़ोन को कब्जे में लेकर जाँच पड़ताल शुरू करती है तो पता चलता है कि निखिल हांडा ने इस हत्या वाली रात से ठीक पहले वाली रात इंटरनेट पर कई बार how to kill someone लिखकर सर्च किया था। इसके अलावा उसने सबूत मिटाने के तरीकों के बारे में भी गूगल सर्च किया था। निखिल ने यूट्यूब पर भी हत्या करने के तरीकों से जुड़ी कई वीडियोस देखी थी। इन सभी सबूतों से पता चलता है कि निखिल ने शैलजा की हत्या का प्लान पहले ही कर लिया था। शैलजा की नज़र में निखिल से उसकी मामूली दोस्ती थी, मगर निखिल हांडा इस दोस्ती को प्यार समझने लगता है। वैसे एक तरफ़ निखिल हांडा शैलजा से प्यार का दावा करता था, दूसरी तरफ़ पुलिस जाँच पड़ताल करती है तो खुलासा होता है कि निखिल हांडा दो मोबाइल फ़ोन यूज़ करता था। एक मोबाइल में उसने अपने असली नाम और पहचान के साथ फेसबुक अकाउंट बनाया हुआ था, जबकि उसने जो दूसरा मोबाइल रखा हुआ था, उसका इस्तेमाल एक फर्जी फेसबुक आईडी चलाने के लिए करता था। उस आईडी में निखिल ने खुद को दिल्ली का एक बड़ा बिजनेसमैन बताया हुआ था। वो उस आईडी के ज़रिए लड़कियों को फंसाता था। यहाँ तक कि जिस दिन उसने शैलजा की हत्या की थी, उस समय तक भी वो दो लड़कियों से लगातार संपर्क में था और हत्या वाली रात उसने काफ़ी देर उन लड़कियों से बात भी की थी। फ़िलहाल निखिल हांडा सलाखों के पीछे अपने किए की सजा भुगत रहा है। वैसे अब तक कोर्ट से इस मामले में कोई फैसला नहीं आया है और अब भी इस केस की सुनवाई ही चल रही है। वैसे दोस्तों, आपके अनुसार इस हत्या के लिए मेजर निखिल हांडा को क्या सजा मिलनी चाहिए? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करते हुए शेयर भी करें, ताकि बाकी लोग भी इस खौफनाक कहानी के बारे में मिलते हैं क्राइम की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही एक और सच्ची कहानी के साथ अगले वीडियो में। धन्यवाद।